हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। आज हम बात करने वाले हैं LMS के बारे में। भाई LMS होता क्या है? LMS होता है learning management system, जिसके थ्रू आप ऑनलाइन जो भी अपना कोर्सेज हैं वो अपने स्टूडेंट को सेल कर सकते हैं। आप चाहे तो ऑनलाइन वेबिनार कंडक्ट कर सकते हैं, आप बहुत कुछ कर सकते हैं। तो बट उसमें भी हम बात करने वाले हैं SAAS बेस्ड बिजनेस की। मतलब आप एक साइट बनाएंगे, उसके अंदर मल्टीपल LMS बन सकते हैं, मल्टीपल इंस्टीट्यूट्स को आप उसे सेल कर सकते हैं, जिससे वो अपना अपना कोर्स लॉन्च कर सकते हैं। एक इंडिविजुअल website की कॉस्ट अगर टेन थाउजेंड से जो है LMS की कॉस्ट आती है वो ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ आती है, तो वो आप उसे मात्र बारह सौ रुपये में दे सकते हैं। तो कैसे इस तरह की website बनेगी, आज हम बात करने वाले हैं। तो उसके लिए हमें जो स्क्रिप्ट चाहिए उसका नाम है LMS गो, और आपको पता ही है कि कहाँ पे स्क्रिप्ट मिलेगी, लिंक इन डिस्क्रिप्शन। तो इसके अंदर multi store multi theming option है, फुली वाइट, वाइट लेबल है, मतलब कहीं नहीं पता चलेगा कि किस कौन से LMS को आप यूज़ करें। कस्टम डोमेन यूज़ कर सकते हैं, कोर्सेज बना सकते हैं, बहुत कुछ कर सकते हैं। ठीक है, तो सीधे शुरू करते हैं। तो इन दोनों को बंद करते हैं। मैंने इसकी फ़ाइल ऑलरेडी अपलोड कर रखी है, क्योंकि एक्सट्रैक्ट होकर अराउंड ये 500 प्लस एम बी इसका बनेगा, तो 293 की एम बी की फाइल है, तो मैंने ऑलरेडी इसको यहाँ पे अपलोड कर दिया है। इसे हम एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं। तो सिर्फ एक आपको अपनी होस्टिंग में जाके अपनी फाइल्स को अपलोड ही करना है। ठीक है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ से लेने के बाद। ठीक है, तो अब चलते हैं, तब तक डाटाबेस क्रिएट कर लेते हैं। तो डाटाबेस क्रिएट कैसे होगा? डाटाबेस सेक्शन में जाने के बाद एक डाटाबेस बना लिया जाए। डाटाबेस बन गया है। स्टोरेज में को जाना है, परमिशन देनी है। ओके, पहले मैं आपको दिखाता हूँ क्यों हमें परमिशन देनी है। तो जैसे ही हम इसे ओपन करेंगे, चेक रिक्वायरमेंट पे क्लिक करेंगे, नेक्स्ट पे जाएंगे, तो हमें कुछ परमिशंस देनी होती है। तो उन्होंने हम permission storage framework log upload, तो उनको हम परमिशन दे देते हैं जल्दी से। तो हमने पहले स्टोरेज को परमिशन दे दी सेवन सेवन सेवन, देन स्टोरेज के अंदर जाके फ्रेमवर्क को हमने परमिशन दे दी, हमने लॉग फोल्डर और अपलोड फोल्डर को भी। देन हम वापस आए, बूटस्ट्रैप में गए, कैच फोल्डर को परमिशन दे दी और रिसोर्स में जाके लैंग को। ठीक है, अब हम फिर से एक बार रिलोड करते हैं। कॉन्फ़िगर पे जाते हैं, विजेट पे जाते हैं, आपका एप्लीकेशन का नाम देते हैं, अपना डोमेन कॉपी करते हैं, यहाँ पे डालते हैं, अपना लोकल होस्ट डालते हैं, डाटाबेस होस्ट क्या है आपका, जो भी आपने डाटाबेस क्रेडेंशियल्स अभी बनाए हैं उनका नाम कॉपी कर लीजिए। ठीक है, डाटाबेस का नेम और यूज़र नेम, और यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए। जो भी क्रेडेंशियल्स आपने पासवर्ड डाले हुए हैं वो यहाँ पे डाल के इंस्टॉल पे क्लिक कर दीजिए। ठीक है, तो हमारी यूआरएल गलत हो चुकी है, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, तो हम ठीक है, तो हमारी इंस्टॉलेशन हो चुकी है। तो हमारे पास बाई डिफ़ॉल्ट ही सभी अकाउंट्स ऑलमोस्ट क्रिएट हो चुके हैं। ऑथर हो गया आपके लिए, टीचर अकाउंट, एडमिन हो गया आपका जिसको आप सेल करेंगे, सुपर एडमिन हो गया आपका अकाउंट, स्टूडेंट आपको पता ही है, बताने की जरूरत नहीं है। तो हम इन्हीं अकाउंट को यूज़ कर लेंगे अपने डाटाबेस में, और चाहे तो आप नया बना भी सकते हैं, मैं आपको बनाना भी बताऊँगा इसमें। तो इनको हम यहाँ पे सेव कर देते हैं जिससे हम इनकी ईमेल एड्रेस को कॉपी कर पाएँ। तो कुछ इस तरह की आपकी फ्रंट वेबसाइट दिखेगी, ठीक है, जिसमें से आप ये स्क्रीनशॉट चेंज करना चाहते हैं, यहाँ पे ये लिखा हुआ ये आप चेंज करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे। तो इसके लिए हम पहले लॉगिन पे जाएंगे और सुपर एडमिन के क्रेडेंशियल्स को आप कॉपी करेंगे, ठीक है, जिनको आप ऑफकोर्स बाद में चेंज करेंगे। अगर जैसे आप लाइव में जब भी आप इंटीग्रेट करेंगे तो आप अपने जो भी क्रेडेंशियल्स उनको आप डालेंगे, पुराने क्रेडेंशियल्स को चेंज कर देंगे। तो स्टोर क्या हो गया, स्टोर वो हो गया जिसको आप सेल करेंगे, लाइक जो भी आपके टीचर्स या कोचिंग इंस्टीट्यूट खरीदेंगे वो एज अकाउंट होंगे स्टोर। तो इन्होंने फ्री प्लान ले रखा है, नया कोई आपको स्टोर बनाना है, ऐड पे क्लिक करेंगे यहाँ पे, ठीक है, तो यहाँ पे स्टोर आ गया। तो स्टोर का जो भी नाम देना है तो हम एक डेमो नाम दे देते हैं बस, हाँ। तो अब हमने यहाँ पे क्लिक किया, देखिए हमारे यहाँ पे स्टोर क्लिक हो गया। सेम अगर आपको कोई कूपन बनाना है या आप देना चाहते हैं कि भैया पहले फर्स्ट आ, आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा, ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट मिलेगा, तो आप यहाँ से बना सकते हैं। यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट प्लान है कि कस्टम डोमेन, सब डोमेन, आपको एडिशनल पेज मिलेगा। हाँ, चैट जी पी टी, ओके, या इस पर आप चैट जी पी टी यूज़ कर सकते हैं। चैट जी पी टी की आपको ए पी आई लेनी पड़ेगी, तो जिससे क्या जो भी कोर्स का कंटेंट लिखना हो गया, कोर्स का कुछ भी, तो वो लिखना थोड़ा आसान हो जाएगा सामने वाले के लिए, ठीक है। तो अगर कोई प्लान अपग्रेड के लिए करता है तो वो आपको मिल जाएगा। पर बेसिक चीज़ें अब आते हैं लैंडिंग पेज पे, जो फ्रंट पेज था उसमें कुछ भी चेंज करना है तो आपको यहाँ से चेंज करना होगा। तो वही बिल्ड को हम हटा देते हैं, मॉडर्न करके लिए कर देते हैं। अब हम जाके देखते हैं कि हमारी साइट पे चेंज हुआ या नहीं हुआ। तो इसके लिए हमें लॉग आउट करना होगा। उससे पहले हम सेटिंग्स में जाके देख लेते हैं। तो सेटिंग्स में सबसे पहले आता है आपका लोगो। दो लोगो हैं, dark logo, light logo, depending on your theme style, आप दोनों चूज़ कर लेंगे, अपने हिसाब से लोगो अपलोड कर देंगे। यहाँ पे ऑप्शन है कि आप कौन सा आप लेआउट यूज़ करें। डार्क लेआउट यूज़ करेंगे तो आपका सीधी सी बात है आपका जो लाइट लोगो है वो यहाँ पे आ जाएगा, और उसे आपको नहीं यूज़ करेंगे तो आपका डार्कर लोगो रहेगा। तो यहाँ पे इस तरह से हो गया। कलर थीमिंग के काफ़ी सारे ऑप्शन हैं कि जो भी थीम आपको आपको कलर अच्छा लगे आप उसे यूज़ कर सकते हैं। देन आपको करेंसी का ऑप्शन आ जाएगा। तो जैसे हम यहाँ पे आई एन आर डाल देते हैं और सिंबल हमारा रुपीज़ का सिंबल डाल देते हैं, ठीक है। मैनुअल पेमेंट कर देते हैं। कोई भी पेमेंट गेटवे है, सपोज इसमें स्ट्रिप है, पेपाल है, रेजर पे है, तो रेजर पे पे क्लिक करेंगे, रेजर पे की पब्लिक की और सीक्रेट की डालेंगे तो रेजर पे से वो पेमेंट गेटवे लेना, पेमेंट लेना स्टार्ट हो जाएगा। तो आपको इसमें ऐसा कुछ करना नहीं है स्पेशल। उसके नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको S M T P configuration करनी है, जो कि आप ईमेल क्लाइंट में जाएंगे अपने और यहाँ से अपने जो भी आपने अकाउंट बनाया होगा उसकी डिटेल्स कॉपी पेस्ट कर देनी है बस, आपको यहाँ पे और कुछ नहीं करना है, आपके मेल जाने लगेंगे।
तो क्वेश्चन आता है कि इतना डिटेल में हम क्यों नहीं आ रहे, क्योंकि इसमें इतने ज़्यादा फीचर्स होंगे कि आपको उसको टेस्ट आउट करने में कम से कम दो से या तीन घंटे लग जाएंगे इस चीज़ को प्रॉपरली सेटअप करने में। मैं आपको बेसिक ओवरव्यू बता रहा हूँ, जिस चीज़ में आपको डाउट आप मुझसे कमेंट में पूछ लीजिएगा, I will help you out, ठीक है। अब यहाँ पे स्टोरेज आ गया। अब यहाँ पे आप ए डब्ल्यू एस को यूज़ कर सकते हैं। रीज़न, आप लोकल यूज़ करेंगे, लोकल मान के चलिए आप नॉर्मल होस्टिंग को यूज़ कर रहे हैं, तो अब आपके किसी भी स्टोर या आपके कस्टमर ने वीडियो फाइल आप लोकल सर्वर पर अपलोड कर दी तो प्ले ही नहीं हो पाएगी। आप समझ रहे हैं ना, स्पीड के अकॉर्डिंग। तो आई रिकमेंड कि आप अमेजोन की वेब सर्विस को यूज़ करिए, अदरवाइज़ लोकल तो आप यूज़ कर ही रहे हैं, ठीक है। देन अपने पास नीचे आ जाता है लास्ट में चैट जीपीटी की एपीआई की का ऑप्शन, तो यहाँ पे आप चाहें तो इस तरह से की डाल सकते हैं। अभी ये एक्टिव की नहीं है, मैं इसे आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो वंस ये हो जाए तो हम इसे लॉग आउट कर देते हैं। लॉग आउट का यहाँ पे ऑप्शन है, ठीक है। देन हमें सेकंड अकाउंट चाहिए ऑनर का, ठीक है। हमने एक कस्टमर था उसको हमने भेज दिया, देखिए यहाँ पे सब चेंज हो चुका है, ठीक है। देखिए यहाँ पे हमने जो चेंज किया था वो चेंज परफॉर्म हो चुका है। तो हम लॉगिन पे जाएंगे, क्रेडेंशियल डालेंगे अपने, फिर से कुछ इस तरह का आपको दिखेगा जिस किसी को आपने अपना LMS सेल किया होगा, मल्टीपल लोगों को आप सेल कर सकते हैं। तो ऑलरेडी माई स्टोर नाम से एक स्टोर है, और भी आपको स्टोर क्रिएट करना है तो जैसे बोला था मल्टीपल स्टोर आप क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट थीम्स हैं। सपोज आप कोई कोचिंग चलाते हैं आर के एस के सा नाम नाम से, आपने क्लिक किया, आपको ये थीम अच्छी लग रही है, आपने ये थीम सेलेक्ट कर ली, ये थीम अच्छी लग रही है, वो थीम सेलेक्ट कर ली, जो भी थीम आपको अच्छी लग रही है आपने सेलेक्ट कर लिया, सेव पे क्लिक किया तो देखिए यहाँ पे स्टोर आ गया, ठीक है। पर हम माई स्टोर के साथ ही वर्क करेंगे क्योंकि उसमें स्टूडेंट वगैरह सब कुछ ऐड है। तो जब भी स्टोर पे कुछ आएगा तो स्टोर में ट्रैफिक यहाँ पे आएगा। अभी हमने कौन सी थीम यूज़ करके इसको देखने के लिए आप स्टोर पे लिंक पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे जाके क्लिक करेंगे तो देखिए हमने ये वाली थीम चूज़ कर रखी है। तो knowledge with the three hundred plus category in one place, कुछ इस तरह का आपको दिखेगा। काफ़ी और बस लैंडिंग पेज काफ़ी अच्छा लग रहा है मेरे को तो, ठीक है। अब इसमें कैसे कोड सेट करना है इस पर बात करेंगे। तो जैसे ही आप स्टोर को यूज़ करेंगे कितना विजिटर आए, ठीक है। देखिए यहाँ पे ओ एस एक्स में मैक से यूज़ कर रहा हूँ, देखिए दिखने लगा मेरे पास। तो कौन सा ट्रैफिक आया, क्रोम से आया, मैकिनटोश से आया। देखिए अब इसी को अगर हम किसी और जगह से आएंगे हैं, तो वो आपको यहाँ पे दिखने लगेगा। यहाँ पे जो भी कोई भी ऑर्डर्स होंगे, सपोज कोई कोर्स आपने डाल रखा है तो वो आपको यहाँ पे सेल होगा, तो वो आपको यहाँ पे दिखेगा। थीम्स में जाएंगे तो काफ़ी सारी थीम्स है। हमने स्टार्टिंग में खोला था तो हमने ये वाली थीम खोली थी, अभी हम ये वाली थीम यूज़ कर रहे हैं। तो अब इसमें स्टाफ हो गया, स्टाफ क्या हो गया, जो आपके टीचर्स हैं, ठीक है। तो ऑथर जो हमारा ये अकाउंट है जिसको हम अभी लास्ट में क्रिएट ओपन करेंगे तो वो हो गया। देन हमारे पास रोल्स हैं कि वो क्या क्या कर सकते हैं, मैनेज कर सकते हैं डैशबोर्ड को, आप उसके अकॉर्डिंग परमिशन को मैनेज कर सकते हैं। अब आता है सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, कोर्स कैसे बनाएं। सेल तो कोर्स ही करना है, तो सबसे पहले हमें कैटेगरी बनानी पड़ेगी, ठीक है। तो हम यहाँ पे कैटेगरी बना लेते हैं, ठीक है। तो हमने यहाँ पे कैटेगरी बनाई डिजिटल मीडिया मार्केटिंग। इसके लिए हमको एक इमेज भी ढूंढ लेते हैं तो थोड़ा सा सही लगे, तो कोई भी इमेज दिख जाए जो हमको इंटरेस्टिंग लगे, तो ये इमेज सही लग रही है, ठीक है। तो हम वापस आ जाते हैं यहाँ पे, और यहाँ पे आने के बाद डाउनलोड में जाते हैं।
ओके, आई थिंक वो फॉर्मेट है जो कि सपोर्ट नहीं कर रहा, तो उसको हम अभी के लिए स्किप कर देते हैं। आप समझ गए, यहाँ पे आपको इमेज अपलोड करनी है। आपने जो भी आपका कोर्स का डिस्क्रिप्शन है वो, अगर आपकी ए आई की ए पी आई की होती तो आप इजीली इसके बारे में जो भी आप लिखना चाहते हैं आप जनरेट पे क्लिक करते तो पूरा वो आपको राइट डाउन करके दे देता। अभी हमारी ए पी आई की जो है उसको हमने ऑलरेडी डिलीट कर रखा है ए पी आई से, तो वर्क नहीं करेगी, तो सेव कर देते हैं। तो हमारी एक बन गया डिजिटल मीडिया मार्केटिंग की कैटेगरी बन गई। अब इसके अंदर सब कैटेगरी आ गई, हमने बना ली। एस एम एम बना सकते हैं हम, डिजिटल मीडिया के अंदर ही सोशल मीडिया मार्केटिंग आती है, आपके एस ई ओ आता है, तो हम एक एस ई ओ नाम से एक कैटेगरी बना लेते हैं। ठीक है, तो हमारी कैटेगरी बन गई। अब हम कोर्स पे जाते हैं, हम यहाँ पे जाते हैं ऐड के ऑप्शन पे। ठीक है, तो हमने यहाँ पे डाला हमारा टॉपिक है डिजिटल मीडिया मार्केटिंग। ठीक है, कोर्स की रिक्वायरमेंट आप डाल सकते हो, जो भी आपकी रिक्वायरमेंट हो, बेसिक कंप्यूटर, लैपटॉप वगैरह। ठीक है, कैटेगरी सेलेक्ट करी digital media marketing, sub category select करी S E O, beginner level course है तो आप लैंग्वेज अगर ऐड करना चाहें तो 169 मिनट का कोर्स है। जो भी कोर्स की इमेज है वो आप डाल सकते हैं। कोर्स फ्री है, कुछ प्रीव्यू अलाउ है या नहीं है, तो प्रीव्यू के लिए आप एक कोई भी फाइल को अपलोड कर सकते हैं यहाँ पे। ठीक है, कोई इमेज आपको अपलोड करनी है तो इमेज अपलोड कर सकते हैं। तो मैं एक इस जस्ट एग्जांपल के लिए एक इमेज अपलोड कर देता हूँ और इस कोर्स को फ्री कर देते हैं। ठीक है, ओके, और इसे हम सेव कर देते हैं। ठीक है, ठीक है, तो हमारा कोर्स यहाँ पे ऐड हो चुका है। अब कोर्स ऐड होने के बाद उसमें कंटेंट कैसे ऐड करेंगे, तो ऑटोमेटिकली वैसे ये विंडो खुल जाएगी, एडिट ए कोर्स, यहाँ पे आपका ऐड न्यू हेडर वगैरह आ जाएगा। अदरवाइज आप कोर्स में जाएंगे, चैप्टर देखिए जीरो चैप्टर है। ठीक है, तो हम इसे कॉपी कर लेते हैं। ठीक है, और यहाँ पे जाने के बाद हम एक चैप्टर हेडर में डाल देते हैं चैप्टर्स। ठीक है, और फिर हमारा यहाँ पे हम कुछ भी न्यू हेडर बनाना चाहें तो एडिट करते हैं इसके अंदर, क्रिएट ए चैप्टर। तो चैप्टर वन हो गया ये हमारा। अब इसके अंदर जो भी आपको कंटेंट डालना है, ठीक है, चाहे आपको वीडियो कंटेंट है, वीडियो फाइल है, ठीक है, तो वीडियो फाइल के लिए हम क्या करेंगे, हम बहुत अच्छी साइट है, आपने शायद यूज़ करी हो यूट्यूब, इस पे जाएंगे और कंटेंट को कॉपी कर लेंगे और यहाँ पे आने के बाद वीडियो यूआरएल में इसको पेस्ट कर देंगे। ठीक है, जो भी ड्यूरेशन है दस मिनट वगैरह, मेरे में ऑलरेडी बाय डिफ़ॉल्ट आ रहा है इसलिए मैं बार बार कॉपी करके डाल देता हूँ। तो आप वीडियो फाइल अपलोड भी कर सकते हैं, आप आई फ्रेम डाल सकते हैं, ठीक है, और चाहे तो आप टेक्स्ट कंटेंट भी डाल सकते हैं। तो टेक्स्ट कंटेंट डालना है तो टेक्स्ट कंटेंट डाल दीजिए, वीडियो यूआरएल डालनी है तो वीडियो यूआरएल डाल दीजिए। ठीक है, और कोई एक्स्ट्रा कोई फाइल है साथ में पीडीएफ वगैरह देना चाहते हैं तो वो अपलोड कर सकते हैं।
तो इसी तरह से आप सभी डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें बना लेंगे यहाँ पे, तो आपका सब कुछ हो जाएगा, मतलब आपका पूरा कोर्स रेडी हो जाएगा। देन स्टूडेंट इसमें ऑलरेडी ऐड है, कोई दिक्कत ही नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट ये फ्री प्लान है, आप लाइफ टाइम फ्री है इसमें, ठीक है। आप पाँच यूज़र बना सकते हैं, पाँच कोर्स बना सकते हैं, आपको कोई और बनाना है तो बना सकते हैं, ठीक है। डिफरेंट प्लान वहाँ जो बनाएंगे आप मेन मेन सुपर एडमिन से। अब आपको कोई जूम मीटिंग कंडक्ट करनी है तो यहाँ पे आप जूम मीटिंग का टॉपिक डाल सकते हैं, ठीक है। एस के रिगार्डिंग मीटिंग थी हमारी, कोर्स कौन सा था, डिजिटल मीडिया मार्केटिंग, ठीक है। तो अभी स्टूडेंट इसमें कोई है नहीं तो इसलिए वो, हाँ, ठीक है, इस कोर्स में तो यहाँ पे आपने ड्यूरेशन डाली और उसका पासवर्ड जो होता है वो आपने डाला और आप कर, क्रिएट कर देते तो फिर वो आपका, क्योंकि अभी स्टूडेंट नहीं था तो आपके उसका नोटिफिकेशन पहुँच जाती और वो स्टार्ट कर सकता था। अब जो LMS वाला ये था, ये था सुपर एडमिन का लोगो। अब इंडिविजुअल आपको लोगो ऐड करना है, ठीक है, इस इंस्टीट्यूट के लिए, तो आप यहाँ से लोगो अपलोड कर सकते हैं। यहाँ पे जाने के बाद देखिए लोगो आ रहा है ना, स्टोर की सेटिंग का, स्टोर का लोगो हो गया, स्टोर का लिंक हो गया, स्टोर का एड्रेस हो गया, ठीक है, जूम आईडी हो गई, जूम सीक्रेट हो गया जिसके थ्रू मीटिंग जनरेट होगी, जो मैंने एपीआई की यहाँ पे नहीं डाल रखी, इसके चक्कर में जो बनानी था, ठीक है। एवी पिक्सल कोड हो गया, ठीक है, नीचे फुटर हो गया आपका जो आप चेंज कर सकते हैं, करेंसीज हो गई, ठीक है, बैंक ट्रांसफ़र आपके पेमेंट गेटवे हो गया, ठीक है। तो इस तरह से सभी आप कुछ यहाँ से आप सब कुछ वगैरह पिक्सल वगैरह आप कॉन्फ़िगर यहाँ से कर सकते हैं। अब नेक्स्ट चलते हैं हम लोग, ठीक है। तो हम यहाँ पे जाएंगे अब, हाँ, यहाँ पे जाने के बाद हम लोग लॉगिन करेंगे, ठीक है, ठीक है। क्यों यहाँ पे जाने के बाद लॉगिन किया? क्योंकि वहाँ से लॉगिन करते तो वहाँ पे क्या था, वहाँ पे ये था क्योंकि वहाँ पे आप एडमिन के लिए लॉगिन करते हैं एंड स्टोर के लॉगिन करते हैं। यहाँ पे गए, डिजिटल मीडिया मार्केटिंग का कोर्स आ गया हमारा, हमने ऐड टू कार्ट किया, फ्री कोर्स तो देखिए जीरो स्टूडेंट दिख रहा है, ठीक है, ऐड टू कार्ट हो गया हमारा, ठीक है। कार्ट पे गए हम लोग, प्रोसेस टू चेकआउट पे क्लिक किया, ऑर्डर सक्सेसफुली, रिटर्न शॉप पे गए, हाँ देखिए हमारा फाइंड मोर कोर्सेज में गए, स्टार्ट वॉचिंग पे क्लिक किया, ये हमारा देखिए वीडियो आ गया। तो यहाँ पे चैप्टर्स लिखा हुआ है, चैप्टर वन हमारा वन सिक्सटी मिनट का। तो इस तरह से आप बाकायदा आप सभी चैप्टर बना लेंगे तो आपके सभी video line wise line start हो जाएंगे। आप चाहें तो डायरेक्ट भी वीडियो अपलोड कर सकते हो, तो चाहे इस तरह से। तो ये प्रोसेस हो गई, इस तरह से आप नेक्स्ट चैप्टर नेक्स्ट चैप्टर करते रहेंगे, इस तरह से हो गया। अब मान के चलिए आपको कोर्स अपडेट करना है, टीचर को अपडेट करना है, आप मार्केट कोचिंग के खुद एक ऑनर हैं, अब फैकल्टीज़ को कैसे लॉगिन करेंगे, तो फैकल्टी यहीं से लॉगिन कर सकते हैं, ठीक है। तो उसके लिए कुछ नहीं करना है, उसके लिए हम इसे लॉग आउट कर देते हैं और यहाँ से लास्ट वाला फैकल्टी का ऑथर का हम कोर्स का डिटेल्स कॉपी कर लेते हैं, ठीक है। और मेन विंडो पे जाते हैं, लॉगिन पे जाते हैं, सीक्रेट की डालते हैं, खुल जा सिम सिम, और यहाँ पे आपकी सभी चीज़ें आ गई। ठीक है, तो आप स्टोर का ट्रैफिक एनालाइज कर सकते हैं। देखिए वही मैकिनटोश दिख रहा है, हमें दिख रहा है। यहाँ से आप <coughs> सौ कोर्स पे जा सकते हैं। कोर्स पे जाने के, एडिट पे जाने के बाद जो भी कोर्स में चेंजेस करने थे आपको, नेक्स्ट चैप्टर ऐड करना था, जो भी चेंजेस करने थे आप कर सकते हैं, बट आप स्टोर की सेटिंग्स में चेंजेस नहीं परफॉर्म कर सकते। ठीक है, तो इस तरह से ये बेसिकली वर्क करेगा। आप आपको इसमें कुछ एफ ए क्यू क्वेश्चन पूछने, फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन पूछने हैं, कुछ और इसका एस ई ओ करना है, ठीक है, तो वो सारी चीज़ें आप यहाँ से परफॉर्म कर पाएंगे। तो इस तरह से आप एक सेस बेस एक L M S system setup कर सकते हैं और ये बहुत बेसिक भी सेटअप करके अगर सेल करोगे ना, काफ़ी अच्छा रेवेन्यू कमाओगे। मैं कोई झूठा वाला नहीं बोलता, इसको शेयर करिए, आपको टेन पर दस रुपये मिलेंगे। ये काफ़ी एक अच्छा बिजनेस मॉडल आपके लिए हो सकता है। एक टेन थाउजेंड रुपीज़ के अंदर एक आपको अच्छा खासा फंड जनरेट करने का आपको मौका ये देगा। तो उम्मीद करता हूँ ये ओवरऑल वीडियो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल रहा होगा। अगर ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल है तो मेक श्योर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, इसी तरह से हमें सपोर्ट करते रहें। मिलते हैं अगले वीडियो में।